एक, दो, तीन, चार, पांच, छे नमस्कार हम लोग चाहते हैं कि हमारे शरीर का फैट कम हो तो इसके लिए वर्काउट करना कैसे करें, कहां करें ये एक मंच्छा जो है हमारी रहती है आज कल एक वर्काउट के लिए एक मसीन आ रही है जो ट्रेड्मिल तो आपने सुना होगा ट्रेड्मिल जो है वो चलने के लिए काम आती है लेकिन आज कल एक सीडियों की ट्रेड्मिल भी आ रही है जिसमें उपर से नीचे तक वो सीडियां चलती रहती है और उनके उपर जो है आप चलते रहें उससे जो फैट है वो डिजोल होगा लेकिन जब हमारे पास खुद की सीडिया हैं तो हम उसका काम उसका उपयोग क्यों न ले तो इसके लिए आज मैं छोटी सी एक क्रिया आपको बताऊंगा कि कैसे हम स्वासों के साथ जो है इसको कर सकते हैं और step के दो आज इसको बांध कर हम हमारे fat को हमारी calories को बहुत burn कर सकते हैं देख़िए कईयों को घुटना दरद हो सकता है कईयों को जो है कमर में दरद हो सकता है तो वो धियान लख्यें कि सीडियों की जो उंचाई है वो कम हो कई घरों में मैंने देका 7 इंच की सीडिया होती है कई घरों में 4-5 इंच की सीडिया भी होती है कई घरों में ऐसा भी होता है कि नीचे कई सीडिया छोटी होती है कई सीडिया बड़ी होती है तो आप जिनके घुटना और कमर का दर्द है वो छोटी सीडिया यानि 4-5 इंच उंचाई की सीडियां जो है वो काम में ले और बाकी जो है वो 6-7 इंच की सीडियां जो हमारी जीना जो उपर चड़ने वाला होता है उसको काम में ले सकते हैं इसमें कहां-कहां इफेक्ट आएगा ये मैं बात करूँ तो जो हमारी थाईज है इसके उपर बहुत अच्छा इ और जिन बोडी पार्ट्स का इसमें काम आता है, जो बोडी पार्ट्स काम आते हैं, वहाँ पर मसल्स जो है वो डवलप होंगी, तो फैट वहाँ रिजोल होना ही है, करना कैसे है, देखें सीडियों का उप्योग, आप एक सीडियों का उप्योग ले सकते हैं, दो का ले सकते ह तो पहले जो शुरू शुरू में है, पहले दिन आप एक CD का उपयोग लीजिए, कैसे? यहाँ से अगर पाऊं को आपने लेना है, तो देखे, यहाँ से एक से शुरुवात करेंगे, चाहे बाएं पैर से कर लीजिए, दाएं पैर से कर लीजिए, लेकिन आम तोर पर हम बाए पैर से चलना शुरू करते हैं, तो 20 से हमारी शुरुवात हुई, एक, दो, तीन, चार, चार की गिनी उसमें एक स्टेप हमारा पूरा हो गया, एक सरकिल पूरा हो गया, एक, दो, तीन, चार, अब यहां पर जिस पैर पे खतम हुए, वहीं से हमें दूसरे स्टेप के लिए श से शुरू, एक, दो, तीन, चार, एक, दो, तीन, चार, एक, दो, तीन, चार, समझ गए होंगे आप, बाएं पैर पे खतम किया, तो 20 से शुरू करना, तो जिस पे खतम किया, उसी से शुरू करना, इससे क्या होगा, दोनों पैर पे बैलेंस चलेगा, वरना क्या होता है, हम एक ही एक पैर से उपर चड़ते हैं, एक ही एक पैर से नीचे आते हैं, तो इससे हमारे एक body part पर तो effect आता है, एक जो है उससे कमजोर रहे जाता है, तो दोनों को balance करना है, बहुत हलका सा कोई बहुत बड़ी चीज नहीं है, सिंपल सी चीज है, जो घरों में हम कर सकते हैं, हमारे पास जीना है, घर में सीडिया होती है, अगर आप किसी जिम में नहीं जा पाएं, तो मैं बता रहा हूँ, इसको भी अगर आप शुरू शुरू में, जैसे आपने 57 बार किया, 57 steps किये, उसके बादे में 20 steps, 40 steps, 50 steps, यानि आप अपनी capacity के अनुसार, आपको लगे कि मैं ठक गया या ठक गई, छोड़ दीजिए, एकदम छोड़ दीजिए, फिर उसके बाद में वापिस कर सकते हैं, या इसको योग की जो क्रियाएं आप कर रहे हैं, उसके पहले वार्मप की exercise में भी इसको यूज ले सकते हैं, पोड़ सिंपल सी चीज है, हमारे घरों में रहती है, तो इसको first step हमारा यहां से हो गया, अब आपको लगा कि मेरे को थोड़ा सा और आगे बढ़ना है, और step को आगे बढ़ना है, तो 10 दिन आपने single CD से किया, फिर आप double CD पर जाएं, देखिए double CD से कैसे करना है, एक, दो, तीन, चार, पांच, छै, एक CD में 4 हुए, इसमें 6 होंगे, फिर जहां 6 खतम हुआ, उसी पैर को उपर, एक, दो, तीन, चार, पांच, छै, अब 6 पे बाएं पैर पे जब खतम हुआ, तो यहीं से वापिश शुरू करना, एक, दो, तीन, चार, पांच, छै, अब यहां पर कईयों को सीडिया चटने में घुड़ना दर्ध होता है। तो कोई घुटने की प्रॉब्लम है जब तो देखिए करिए बात। अगर आपको सिंपल हलका सा दर्ध है तो एक नीगार्ड जो है उसको पहनिएगा। नीगार्ड पहन सकते हैं तो दोनों पैरों में नीगार्ड पहन के छोटी सीडी में आप करिएगा। उसमें इतना इफेक्ट नहीं आएगा और फिर भी आपको तीन-चार दिन करने के बाद में घुटने में दर्ध है तो फिर आप मत करिएगा। इसका मतला है आपका शरीर मना कर रहा है और एक Сीडी से करिए फिर आपको लगेगा कि आप मेरे शरीर में ताकत आगाई तो फिर दो सीडीयों से शुरू करें तो उसमें दो सीडीयों में 6, 7, 8 ये step by step देखें, हम गिंती में किसी चीज को क्यों बानते हैं इससे हमें एक अनुशासन मिलता है और हमारी जो गती है वो एक fix रहती है और हमें एक counting भी मिलती है हम जो है फिर अगले दिन उससे और आगे बढ़ने के लिए तयार रहते हैं तो जैसे आपका 15 दिन हो गया या 20 दिन हो गया तो आप 3 step पे भी जा सकते हैं तो कैसे करना 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 तीन सीडियों में 8 की गिंती होगी और जहां खतम हुई जैसे दाइने पैर पे खतम हुई तो यहीं से 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 अब दाइने पे खतम हुई यहीं से 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 रिलेक्स यहां फर्क कहाएगा पैरों के अंदर पिंडलियों का फैट है पैर का फैट है फिप्स का, थाइस का यानि इस पूरे एरिये में और लोर एप्स के उपर अच्छा इफेक्ट आएगा बाकी फिर कामार और अदर जो शरीर के हिस्से है उनमें भी बहुत अच्छा इफेक्ट आने वाला है अब जब आप ये सारा करी रहे हैं तो इसके साथ एक पिंडलियों की बहुत अच्छी एक्सेसाईज है जिसको रोज करनी चाहिए हम लोग सीडियों पे जाते नहीं भूल जाते है जब आप इस एक्सेसाईज के लिए हम सीडियों पे जाएंगे तो फिर इसके साथ कर लेजिए तो इसको स्वांसों के साथ करना है देगे ये जो क्रिया है इसमें कोई स्वांसों का कोई रोल नहीं है सामन्य गती से आप जाएं वैसे सीडियों में स्वासों का सीधा कोई रोल नहीं है आपको जहां स्वास लेना है लीजिए छोड़ना है छोड़ दीजिए स्वासों की गती सामन्य रहेगी अब जो ये दूसरी क्रिया है जो पिंडलियों के लिए है विशेस रुप से हमारी पिंडलियों को नरम करने के लिए मैंने आपको पहले बताया था पिंडलियों को नरम करने की एक जो है क्रिया बताई थी उसमें मैंने बताया था सीडियों पर करना है तो वो कैसे करना है वो इसी के साथ कर लीजिए दोनों तरफ जो है आपने जीने को पकड़ लीजिए और पैर को नीचे लेकर जाना स्वास भरते हुए स्वास छोड़ते हुए आप स्वास भरते हुए डाउन छोड़ते हुए आप भरते हुए डाउन इससे आपके पूरे पैर की पीछे की जो नसे है वो खीचेगी down, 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 first day 5 time करिए फिर उसके बाद में अगले दिन 10 बार फिर अगले दिन 15 बार फिर अगले दिन 20 बार ऐसे बढ़ाते जाएंगे तो पिंडलियों की ताकत बढ़ेगी और पिंडलियों में जो गैस भरी हुई ये tightness है वो tightness जो है वो इससे कम होगी फिर सिंगल सिंगल पैर से भी कर सकते हैं, अगर आपकी ताकत बढ़ गई, तो आप क्या करें, एक पैर से, जैसे एक पैर से नीचे गए, फिर आप, फिर स्वास बरते वे दूसरा पैर, फिर आप, फिर स्वास बरते वे डाउन, छोड़ते वे आप, बरते वे डाउन, आप, डाउन, अप, डाउन, अप, डाउन, अप, डाउन, अप, डाउन, रिलेक्स ये पिंडलियों के लिए दो exercise वैसे ये जो क्रिया है ये आपके पेट को बहुत अच्छा खिचाव देती है क्योंकि हमारी गैस की जो pipeline है वो पेर के पीछे से है और पिंडलियों में गांठें बड़ी हुई है बहुत 90% लोगों को पेर की पिंडलियों में गांठें है इससे वो गांठें तूड जाएंगी और जो पिंडलियों की जो pipeline है वो एक तब खिचके blood का circulation सही पहुंचा देगी इससे हमें बहुत अच्छा relief होगा बहुत अच्छा feel होगा आप अपने शरीर को हलका महसूस करेंगे यह चोटी सी क्रिया बताईए अगर आप किसी उसमें बंद नहीं सकते आप योग की क्रियाओं में नहीं बं सकते कि वही सुबह मुझे काम रहता है शाम को काम रहता है तो खाना जब आप एक बजे खाना खा रहे है उससे एक घंटा पहले भी कर सकते हैं इसको तो इसमें तो कोई बैठना करना कुछ है ही नहीं सिंपल सी बात है सीडियों पर करना था तो आपने कर लिया कि मुझे 15 मिनट का मेरा वर्काउट करना है 15 मिनट मुझे 11 बजे करना है 15 मिनट मैं सामगो 6 बजे भी कर सकती हूं या कर सकता हूं तो 6 बजे कर लिया तो वो वर्काउट आपका एकदम शानदार हो जाएगा हाँ ये ज़रूर ध्यान रखना कि जैसे periods time में है माताओं वैनों को उस समय में नहीं करना उस समय शरीर को किसी प्रकार की इस प्रकार की खिचाव क्रियाय नहीं करनी चाहिए बाकी बहुत ज़्यादा गंभीर प्रकृती के रोग हैं जिन में स्वांस बहुत ज़्यादा चड़ता है बढ़ता है उन लोगों को थोड़ा सा अपनी precautions खुद को ध्यान रखना चाहिए डोक्टर से कुछ राय लेके कि मैं ये कर सकता हूं क्या तो जिनको सीडियां चड़ने की सला दी गई है उनको मैं ये मानता हूं कि ये ऐसी क्रियाई अगर करते हैं तो उसे थकान भी नहीं आएगी घुटने भुटने में भी समश्या नहीं आएगी और हमें एक हलकापन महसूस होगा शरीर हलका होगा और हम बड़े स्वस्त शरीर को स्वस्त करें और जीवन जो है वो आप आनंद में जीएं तो इसी आशा आप एक्षा के साथ मैं डोक्टर मनोज योगा चाहरे लेता हूं जाज़े त्रीनेतर टीवी के लिए त्रीनेतर योगधाम से नमस्कार